प्रचाईं से पता चल जाना चाहिए कौन आ रहा है एक पाइलिट दो बैग्स के साथ शुरुआत करता है एक बैग किस्मत से भरा और एक बैग एक्सपीरिंस से खाली तो आपको किस्मत के बैग का खाली होने से पहले एक्सपीरिंस के बैग को भरना होता है दुनिया के 195 देशों में से 15 से ज्यादा देशों में महिलाएं कॉम्बाट मिलिटरी रोल्स के लिए चुनी जाती है और अब भारत भी उन में से एक है 2015 में भारतिय वायो सेना ने कॉम्बाट रोल्स में महिलाओं को शामिल करने का अभूत पूर्फ निर्ने लेते हुए मौजूदा रुकावटर को खत्म किया ताकि महिलाएं आगे बढ़कर अपनी काबिलियत साबित कर सके महिलाओं को कॉम्बाट फाइटर पालिट्स के तौर पर शामिल किये जाने से इन तीनों की जिंदगी बदली है इससे लाखों भारतिय महिलाओं को आसमान में कॉम्बाट रेडी फाइटर जेट्स उराने का सपना पूरा करने की प्रेर ना मिली है आज फ्लाइट लेफ्टेनेंट अपनी भावना और मोहना अपना सपना पूरा नहीं कर रही बलकि अपने पुरुष साथियों के साथ साथ उडान भी भर रही है वो हर रोज सीखती है और अभ्यास करती हुई आगे बढ़ रही है और उस दिन के इंतजार में है जब उन्हें अपने देश की सेवा करने का मौका मिलेगा किसी को शुरुवात कर नहीं थी और उन्होंने की और उनके दिखाए रास्ते पर चलकर मुझे खुशी हो रही है उन्होंने देश की दूसरी महिलाओं के लिए ये रास्ता खोला है कि वो इस ओप्षिन को चुन सके और उनके दिमाग में ऐसा कोई शक ना रहे कि वो ये नहीं कर सकती है देश के लिए ये बहुत बड़ी चीज है और हम सबको उन पर नाज है एरफोस में पूरिश और महिला में भेदभाव नहीं किया जाता क्या पता कल हमारे देश की सबसे बहतरीम फाइटर पाइलेट कोई महिलाई हो जब महिलाईं बेखौफ हो तो वो आसमान में आवाज से दुगनी रफतार से उड़ती है वो उन बेडियों को तोड़ देती है जो उने बंधे रखती है वो कहीं गहरे दबे इस शक को जूठा साबित कर देती है कि वो ऐसे काम नहीं कर सकती जो पुरुष कर सकते है ये फैसला काफी सोच समझ कर लिया गया होगा और शायद ये देश के लिए एक फक्र कपल है मैं इस बदलाव का स्वागत करता हूँ मेरी एक बेटी है और अगर वो फाइटर पाइलेट बनना चाहती है तो मैं चाहूँगा कि वो जरूर बने तो ऐसा कुछ ही मन में ही नहीं था कि हो जाएगा और वो भी पाइलेट के लिए हो जाएगा ऐसा सोचा ही नहीं था सिर्फ मुझे ही नहीं, बल्कि हमारे पूरे परिवार कोण पर फाखर हैं कु कहा दुछाया है तो काता है देखो वो बाबना के पिधा जी हैं तो उस समय तो मत पूछिय की इतनी खोसी होती है कि आखों Sayright वह अपनी पहचान हो तो दो यही लाइफ है क्ष्बावी के मुझे ढूनों ही अपनी पसंद है अपनी अपनी बेटी के तौर पे ज्याद सही लगती आपती है और ओफिसके तौर पे विशस पे गर्व होता है इससे हमारे देश और पूरे सब कॉंटिनेंट को प्रेरिणा मिलेगी कि महिलाओं को हर तरह के कामों और चुनोतियों में शामिल किया जाए इसमें कोई लिमिट या कोई बायस नहीं है एक्राफ्ट उडाते वक्त वो मेरा हिस्सा नहीं बलकि मैं उसका हिस्सा बन जाती हूँ मैं तो चाहूंगी कि फ्लाइंग में पूरी फॉर्मेशन ही महिलाओं की हूँ दे इंडियन एफोस ये एक शांदार ओर्गनाइजेशन है मैं खुश किस्मत हूँ की मैं इसकी फाइटर फ्लीट का हिस्सा हूँ और ये सबसे बहतरीन चीज है जो मुझे अपनी जिन्दगी में मिली है हुआ हुआ